नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल crimekikahani में। एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ एक सच्ची घटना के साथ, तो वीडियो के अंत तक बने रहे और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। ये कहानी 12 फरवरी 2023 की है। छत्तीसगढ़ का जिला जांजगीर-चांपा एक ऐतिहासिक नगर है, जिसे कृषि प्रधान जिले के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ मुख्य रूप से कृषि आधारित व्यवसाय होते हैं। इसी शहर के वार्ड नंबर 18 में पत्रकार गोपाल शर्मा अपनी पत्नी और दो बच्चे इशिका शर्मा और आर्यन शर्मा के साथ रहते थे। 12 फरवरी की रात को लगभग 9 बजे बिलासपुर से रोहन पाण्डु अपने मित्र राजेंद्र सूर्या के साथ इशिका के घर आता है। उस दिन इशिका के माँ-बाप घर पर नहीं थे, वो किसी काम से कोरबा गए हुए थे। रोहन को देख करके इशिका ने हंसकर उसका ऐसे स्वागत किया जैसे मानो कोई मनमुटाव वाली बात थी ही नहीं। राजेंद्र के साथ रोहन पहले भी कई बार वहां आ चुका था। इनकी दोस्ती से इशिका के पिता गोपाल शर्मा भी वाकिफ थे। इशिका पिछले छह साल से एंकर के रूप में इस शहर में एक जाना पहचाना नाम हो गई थी। गोपाल शर्मा को अपनी पत्रकार बिटिया पर गर्व था। इशिका यूट्यूब पर पत्रकार के रूप में जाना पहचाना नाम बन चुकी थी। इशिका के इस शो को हजारों लोग देखते थे। जब इशिका ने छह साल पहले पत्रकारिता के क्षेत्र में कदम रखा, उस वक्त उसकी मुलाकात रोहन पाण्डु से हुई। वो उसके सहायक के रूप में काम करता था। रोहन मूल रूप से बिलासपुर जिले के मस्तूरी के गांव भदौरा का रहने वाला था और संपन्न परिवार से था। वो पत्रकारिता का शौक रखता था। इशिका से मिलने के बाद धीरे धीरे वो उसकी तरफ आकर्षित होता चला गया। इशिका भी उसको पसंद करती थी। इसी बीच इशिका शर्मा पत्रकारिता के क्षेत्र में एक बड़ा नाम बन गई थी। वो पत्रकारिता करियर के साथ साथ अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान दे रही थी। वो एलएलबी की पढ़ाई कर रही थी। साथ ही उसने राजधानी रायपुर स्थित उषा भाव ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय में दाखिला भी ले लिया था। वो वहां से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मास्टर्स कर रही थी। रोहन पाण्डु अपने दोस्त राजेंद्र के साथ इशिका के घर पर बैठा बातें कर रहा था। रोहन लगभग दो महीने बाद उससे मिलने के लिए उसके घर आया था। रोहन ने औपचारिक बातों के बीच पूछा, अंकल आंटी कोरबा कैसे गए हैं? उसी दौरान इशिका के फोन पर किसी की कॉल आई। कॉल रिसीव करने के बाद वो रोहन को अनदेखा कर फोन पर हंसकर बातें करने लगी। काफी देर तक इशिका मोबाइल पर बातें करने में व्यस्त रही। रोहन ये देखकर रंग बदलने लगा। उसे समझते देर नहीं लगी कि इशिका किसी लड़के से मोबाइल पर बात कर रही है।
इशिका बातें करते हुए रोहन की ओर देख भी रही थी। ये देखकर रोहन बहुत गुस्सा हो रहा था। जब फोन पर बातचीत बंद हुई तो रोहन ने गुस्से में कहा कि तुम नहीं सुधरोगी, मैंने तुम्हें लाख समझाया, मुझे तो यही लगता है कि शायद मैं ही तुम्हें समझ नहीं पाया। रोहन की बात सुनकर इशिका ने कहा, तुम मुझ पर बंदिश लगा रहे हो, ये अच्छी बात नहीं है। इसी दौरान इशिका बोली कि रोहन, मैं अगर तुमसे शादी नहीं करना चाहूं तो क्या करोगे? फिर रोहन ने कहा, ये तो उसी की मर्जी है, पर वो अपने दिल की बात बहुत पहले बता चुका है और इसलिए उस पर हक रखता है। इस पर इशिका ने कहा, देखो रोहन, अभी तो जिन्होंने मुझे पैदा किया है उनकी भी बहुत सी बातों को मैं नहीं मानती हूँ। रही बात तुम्हारी तो तुम और हम सिर्फ दोस्त है, इससे आगे और कुछ नहीं। रोहन ने कहा, तुम कभी कुछ कहती हो तो कभी कुछ, तुम्हें समझना मेरे बस की बात नहीं है, मगर मैं ये कैसे बर्दाश्त करूं कि मेरे सामने ही तुम किसी दूसरे लड़के से बात कर रही हो। इशिका ने बड़े सख्त लहजे में साफ साफ कहा, रोहन जैसे तुम मेरे दोस्त हो वैसे कई और लड़के भी मेरे दोस्त हैं, और तुम इन सब बातों को दिल पर मत लो। फिर उसे जाने क्या लगा कि वो चेहरे पर मुस्कान बिखेरते हुए बोली, चलो ठीक है, अब आगे क्या करना है ये बताओ। रोहन ने राजेंद्र की ओर देखते हुए अपने हाथों को नीचे झाड़ते हुए कहा, चलो ठीक है, अब होटल चलते हैं, वहीं खाना खाएंगे। इसके बाद वे दोनों घर से होटल के लिए निकल गए। सोमवार 13 फरवरी 2023 को सुबह लगभग 10 बजे गोपाल शर्मा ने बेटे आर्यन को फोन लगाया। जब उसके कई बार कॉल करने के बाद भी फोन रिसीव नहीं किया तो गोपाल शर्मा ने इशिका को फोन किया, मगर उसने भी कॉल रिसीव नहीं की। कई बार कॉल लगाने के बाद भी जब दोनों ने कॉल रिसीव नहीं की तो गोपाल शर्मा और उनकी पत्नी जानकी शर्मा चिंतित हो गए। दोपहर 11 बजे कॉलोनी के गार्ड रघु को गोपाल शर्मा ने फोन करके कहा कि वो कल से बाहर आए हुए हैं। इशिका और आर्यन दोनों फोन रिसीव नहीं कर रहे हैं, उन्हें बड़ी चिंता हो रही है, जरा घर जाकर दोनों में से किसी एक से बात तो करवा दो। रविवार होने की वजह से उन्हें लग रहा था कि दोनों सो रहे होंगे। गोपाल शर्मा के कहने पर कॉलोनी का गार्ड रघु उनके घर पहुंचा। जब उसने अंदर देखा तो दरवाजा खुला हुआ था तो वो अंदर चला गया। तभी उसने देखा कि इशिका फर्श पर मृत पड़ी हुई है। ये देखकर रघु घबरा गया और शोर मचाकर उसने पड़ोसियों को बुला लिया। लोगों ने देखा एक कमरे में आर्यन सोया हुआ था। उसे जगाया गया तो वो उठ गया, परंतु स्थिति समझने में उसे थोड़ी देर लगी। फिर बहन को मृत पड़ा देखकर वो रोने लगा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि इशिका के साथ ये क्या हो गया। इसी बीच किसी ने पुलिस को खबर दे दी। थोड़ी ही देर में पुलिस भी वहां आ गई। इशिका के पिता गोपाल शर्मा नगर के एक प्रतिष्ठित पत्रकार थे, इसलिए लोगों की भीड़ भी घटनास्थल पर जुटनी शुरू हो गई। गोपाल शर्मा को रोहिणी यादव ने सारी जानकारी फोन पर दे दी। वो ये सब सुनते ही तुरंत अपनी पत्नी के साथ कोरबा से घर के लिए निकल गए। पुलिस वहां पहुंच चुकी थी।
एसपी विजय अग्रवाल से भी इशिका अक्सर मिलती रहती थी, इसलिए जब उन्होंने उसकी हत्या की बात सुनी तो वो भी घटनास्थल पर पहुंच गए। तत्काल पुलिस ने डॉग स्क्वाड बुलवाई ताकि हत्यारे तक पहुंचा जा सके, मगर खोजी कुत्ता पास ही मोहल्ले में जाकर वापस आ गया। पुलिस के सामने अब एक अंधी हत्या का मामला था। विजय अग्रवाल ने मामले की गंभीरता को देखते हुए जांच में तेजी लाने को कहा। पुलिस ने इशिका के भाई आर्यन से पूछताछ की तो उसने बताया कि कल रात को रोहन और राजेंद्र घर आए थे, तो कुछ समय बाद रोहन ने इशिका से होटल में डिनर करने को कहा था। इस पर इशिका ने होटल जाने से मना कर दिया तो रोहन के कहने पर बाद में तय हुआ कि रोहन और राजेंद्र जाकर होटल से खाना लेकर आएंगे, फिर सब घर पर ही खाना खा लेंगे। फिर उसके बाद दोनों खाना लेने चले गए। रात को सभी लोगों ने खाना खाया, फिर उसके बाद उसे नींद आ गई, फिर उसे नहीं पता कि क्या हुआ। अब पुलिस के सामने सारी कहानी साफ थी। नगर कोतवाल और जांच अधिकारी लखन केवट को ये समझते देर नहीं लगी कि रोहन ने ही खाने में नींद की गोलियां मिलाई होंगी, जिसके कारण आर्यन को नींद आ गई और उन दोनों लोगों ने इसके बाद इशिका की हत्या कर दी होगी। इशिका के शव को देखकर पुलिस पहली नजर में ही समझ गई थी कि उसकी गला घोटकर हत्या की गई है। एसपी विजय अग्रवाल इस हत्याकांड को लेकर बेहद गंभीर थे। उन्होंने इसके लिए आरोपियों को धर दबोचने के लिए एसपी चंद्रशेखर परमार के निर्देशन में तीन पुलिस टीमें गठित कर दी। एसपी ने 24 घंटे के अंदर आरोपियों को गिरफ्तार करने के निर्देश दिए। पुलिस को आर्यन शर्मा के बयान के आधार पर रोहन पर शक था, क्योंकि वही अपने दोस्त राजेंद्र के साथ वारदात वाले दिन घर पर आया था। पुलिस ने निकटवर्ती जिले की पुलिस के सहयोग से आखिर मुख्य आरोपी रोहन को मुंगेली मार्ग से गिरफ्तार कर लिया। जहांगीर मुख्यालय लाकर जब उससे पूछताछ शुरू की गई तो उसने न सिर्फ इशिका की हत्या की बात स्वीकारी, बल्कि वारदात में अपने दोस्त राजेंद्र के शामिल होने का खुलासा भी कर दिया। पुलिस ने रोहन की निशानदेही पर दूसरे आरोपी राजेंद्र को भी भदौरा जिला बिलासपुर से गिरफ्तार कर लिया। रोहन ने बताया कि वो गिरफ्तारी के डर से रायगढ़ शहर चला गया था, जहां वो अपने दोस्त से मिला और उसने अपने लंबे बाल कटवा दिए ताकि उसकी पहचान ना हो सके। इसके बाद वो शिवरीनारायण और शिवरीनारायण से कवर्धा पहुंचा। वहां अपने दोस्त से मिलकर वो फिर कवर्धा से मुंगेरी जा रहा था, तभी पुलिस ने रास्ते में उसे धर लिया। दोनों आरोपियों को घटनास्थल पर ले जाकर पुलिस ने पूछताछ की और सारे सबूत इकट्ठा किए। आरोपी रोहन और राजेंद्र दोनों भदौरा थाना क्षेत्र के जिला बिलासपुर के निवासी हैं।
हिरासत में लेकर पूछताछ करने पर इशिका शर्मा हत्याकांड के आरोपी राहुल पांडु और राजेंद्र सूर्य ने पुलिस के सामने सारी कहानी उगल दी। रोहन ने बताया कि 12 फरवरी 2023 की रात जब वो राजेंद्र के साथ होटल ड्रीम पॉइंट से खाना पैक करवाकर निकला तो पहले नहर किनारे जाकर दोनों ने शराब पी। वहीं पर उन्होंने तय किया कि इशिका के अब पर निकल आए हैं, जिससे वो उड़ रही है, इसलिए उसको ठिकाने लगा दिया जाए। दोनों जब घर पहुंचे तो इशिका को फिर से फोन पर बात करते देख रोहन के तन बदन में आग लग गई। इशिका की बात खत्म होने के बाद वो सब खाना खाने बैठ गए। आर्यन के खाने में रोहन ने पहले से ही नींद की गोलियां मिला दी थी। खाना खाने के बाद जब वो उठने लगा तो राजेंद्र ने उसे सहारा देकर के उसके कमरे में सुला दिया। थोड़ी ही देर में इशिका और रोहन में फिर से बहस शुरू हो गई। रोहन ने तड़प कर कहा, इशिका आज तुम फैसला कर लो कि तुम सिर्फ मेरी हो। इस पर नाराज होकर इशिका बोली, यार तुम्हारा दिमाग खराब है, मैं पढ़ाई कर रही हूँ, मुझे कुछ बनना है, मेरे कुछ सपने हैं, तुम्हें इंतजार करना होगा। रोहन ने गुस्से में कहा, मुझे तुम्हारे रंग सही नहीं लग रहे हैं, तुम तो पढ़ लिख करके मुझे भूल जाओगी, तुम तो अभी से जाने कितने लड़कों के फेरे में हो, मेरा क्या होगा। इस पर इशिका ने कहा, तुम इंतजार कर सकते हो तो करो और मुझे किससे बात करनी है और किससे नहीं करनी है ये मुझे मत बताया करो। ये सुनते ही रोहन का पारा चढ़ गया। वो समझ गया कि इशिका जिससे वो जान से ज्यादा प्यार करता है उसके हाथों से निकलती चली जा रही है, अब उसे कुछ करना ही होगा। ये सोचकर वो गुस्से से आगे बढ़ा और उसने इशिका को कई थप्पड़ जड़ दिए। जब उसने विरोध किया तो रोहन ने उसका गला पकड़ लिया, वो तड़पने लगी। अपने आप को छुड़ाने लगी तो राजेंद्र सूर्य ने भी उसे पैरों से पकड़ लिया और दोनों ने मिलकर उसका गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। हत्या के बाद घर पर रखे हुए सोने के सिक्के और अन्य ज्वेलरी के अलावा इशिका की स्कूटी लेकर वे वहां से निकल गए, ताकि पुलिस को ये लगे कि किसी ने चोरी करने की नीयत से घर में प्रवेश किया होगा और हत्या कर दी होगी। पुलिस ने आरोपियों से पूछताछ के बाद उनकी निशानदेही पर तीन मोबाइल फोन, सोने के गहने और स्कूटी बरामद कर ली। पुलिस ने दोनों आरोपियों रोहन पांडु और राजेंद्र सूर्य को गिरफ्तार कर धारा 302, तीन सौ सत्तानवे के तहत मामला दर्ज कर दोनों को 14 फरवरी 2023 को न्यायालय में पेश किया, जहां से दोनों को जेल भेज दिया गया। आज के लिए बस इतना ही, फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। फिर मिलते हैं ऐसी ही किसी और सच्ची कहानी के साथ, जिसे मैं आपको पूरे विस्तार से बताऊंगा। और आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये कहानी कैसी लगी और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।